ललित नरायन मिश्रा इंस्टिटूट ओफ एकोनोमिक डेवलप्मेंट के डाइरेक्टर एस सधार्त ने कर्शिश न्यूज से खास बाचीत की उन्होंने कहा कि संस्थान के छात्रों ने शांदार प्रदशन किया है और उनका बहतर प्लेस्मेंट हुआ है आने वाले बहीने में कुछ नए विश्यों की शिर्वात होगी डॉक्टर एस सधार्त ने कहा कि संस्थान के छात्र ही ब्रांड है और उन्हें कड़ी मेहनत करनी होगी सब्सक्राइब प्लेस्मेंट हो जाता है उसके बाद आंकड़े हम लोग रिलीज करते हैं और इसका यह उदेश है कि जो नए स्टूडंस है अगला सत्र में अप्लाई करेंगे उनको जानकारी होना चाहिए कि इस इंस्टूड में एड्मिशन के बाद प्लेस्मेंट का क्या फ्यूचर है और क्या उसका प्टेंशिल है और किस के सेक्टर में लोग प्लेस हुए हैं और किस प्रकार की मौकरेयां में लेंग तो मेरा बस अनुरूद है बच्चों से जो नए सत्र में से पास आउट हुए है और वरतमान में एड्मिशन चल रहा है कि इस इंस्टूशन में एड्मिशन लें और अपना कारियर इस इंस्टूशन के साथ बनाएं असर कुछ नए कोसलिया आप सुरू करेंगे चुकि लगातार जो टेक्नोलोजी अपडेट हो रही ह जो Management का जो सेकर्ण स्ट्र रहे हो लगा चेंज हो रहा है इस साल से हम लोग Integrated BBA है और Integrated य ये वैचला बी सिययर बेदी हम लोग शुरू कर रहे हैं पांच साल का उनके लिए काफी कुछ करने के लिए एक बड़ा विकल्प यहां पर मौझूद है और यहां पर यहां पर प्लिस्मेंट हुआ है वो प्लिस्मेंट भी काफी शांदार है क्या पसंद शाम के साथ प्रितमकुमार कसिस न्यूज पतना सुपोल से आपको बड़ी खबर बता दे